Hello viewers, ASHISH VYAS आप सबका ASTROLOGER. दोस्तों आज बात करेंगे कि मार्केट एक तो क्रैश कब होगा और वो क्या-क्या सिंबल रहेंगे जिससे पता चलेगा कि अब मार्केट क्रैश होने वाला है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा डिटेल में देखिएगा। लेकिन उससे पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, डिस्क्रिप्शन में उससे भी इंपॉर्टेंट चैनल है उसको भी सब्सक्राइब करें। मैं कुछ वीडियोस मेरे अभी INSTAGRAM पे रखना शुरू करूंगा, तो INSTAGRAM का भी लिंक नीचे दे रहा हूँ, उसको भी यहाँ पर क्लिक करके INSTAGRAM में मुझे फॉलो कर ले। ठीक है, दोनों चीज़ करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, नए चैनल को सब्सक्राइब करना है और INSTAGRAM पे फॉलो करना है। प्लस जो लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मेरे सर्विसेज लेना चाहते हैं, जो प्योर इन्वेस्टमेंट बेस्ड सर्विसेज है, no future option, no intraday, no trading, pure investment based service, जहां मैं आपको अच्छा यहां पर इन्वेस्ट करा के रिटर्न कमा के दूंगा। प्लस उसके साथ में मेरे एस्ट्रोलॉजिकल सर्विस यानी कि कुंडली देखना वगैरह भी आ जाएगा, म्यूचुअल फंड रिगार्डिंग भी सर्विसेज आ जाएंगे, पूरा पैकेज है। तो मुझे पहले व्हाट्सएप करें, मैं उसमें उनको पूरा प्रोसेस समझाऊंगा। ठीक है दोस्तों, और ये सब तो बात हो गई काम की। अब यहाँ आगे बात करेंगे मार्केट में आगे क्या होगा, क्रैश कब होगा। जैसे मैं प्रेडिक्ट ऑलरेडी कर चुका हूँ, 2022 का साल काफ़ी नेगेटिव साइड है, स्लो मोशन में डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। अब ये फर्स्ट क्वार्टर होगा, सेकंड क्वार्टर में होगा, थर्ड या फोर्थ, ये अभी बताना ठीक नहीं, और फाइव स्टार ग्रुप में शायद सबसे पहले बताऊंगा, तो मुझे लगता है उनको पहले इन्फॉर्म करूंगा। लेकिन इसके सिंबल क्या रहेंगे, मार्केट क्रैश होगा ये कैसे पता चलेगा? जैसे कि आप सब जानते हैं पिछले डेढ़ साल से मैं ये डिटेल में प्रिडिक्शन कर रहा हूँ इन्वेस्टमेंट, और सारे, सारे सही रहे हैं। मेरा पहला प्रिडिक्शन था 23 मार्च 2020 को कि यहाँ से आगे मार्केट अगले एक डेढ़ साल में 45,000 सेंसेक्स चला जाएगा, जो कि 10 महीने में ही चला गया। पॉजिटिव साइड के प्रिडिक्शन सारे सही है। नेगेटिव साइड के प्रिडिक्शन में आप देखिए कि जब भी मैं कहता हूँ 500 पॉइंट मार्केट डाउन जाएगा, जैसे लास्ट मंथ बोला था 450 पॉइंट गया था, इस मंथ भी मैं बोला कि 15 जुलाई से 30 जुलाई के बीच में 500 से 1000 पॉइंट मार्केट गिरेगा, 300 पॉइंट गिरा है, अभी और नहीं गिर रहा है। मैंने अपने फाइव स्टार ग्रुप वालों को भी बोल दिया था कि मार्केट में गुरु और शनि साथ में होने की वजह से एक दिन डाउन एक दिन अप जाएगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा, जब जब डाउन मिले इन्वेस्ट करके छोड़ दीजिएगा। सिचुएशन ये है एस्ट्रोलॉजिकल कि शनि और गुरु दोनों साथ में है, ऑल ओवर मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव साइड है, तो जो डाउन ट्रेंड है बहुत लिमिटेड है, इतना डाउन नहीं होता है जितना एक्सपेक्टेड है, और गुरु डाउन होने नहीं दे रहा है। नेक्स्ट ईयर ये होगा कि गुरु थोड़ा आगे चला जाएगा, शनि महाराज इंडिया की कुंडली में इंडिया के शेयर मार्केट के स्थान को, प्रॉपर्टी के स्थान को कंटिन्यूस देखेंगे। तो इस साल पॉजिटिव ट्रेंड में थोड़ा बहुत जो करेक्शन आ रहा है, नेक्स्ट ईयर उल्टा होगा। नेक्स्ट ईयर यहाँ पर मार्केट कम बढ़ेगा और इन बिटवीन जब जब मैं प्रिडिक्ट करूंगा कि ये टा-, ये तारीख से ये तारीख के बीच में इतना करेक्शन होगा, जैसे मेरे को 500 पॉइंट करेक्ट होगा, और जिस दिन 500 की जगह 600, 700, 800 पॉइंट करेक्शन होना शुरू हो गया, समझ लीजिए कि ये डाउन ट्रेंड की निशानी है, मतलब बढ़ेगा कम घटेगा ज़्यादा। ये साल क्या हो रहा है, बढ़ ज़्यादा रहा है, घट कम रहा है।
हर दूसरे तीसरे महीने में बोलो ये तारीख से ये तारीख के बीच में इतना डाउन जाएगा, लेकिन बहुत लिमिटेड डाउन जा रहा है, उतना डाउन नहीं जा रहा है जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कम जा रहा है और रिकवरी भी फास्ट हो रही है। नेक्स्ट ईयर ऐसा नहीं होगा, नेक्स्ट ईयर जितना सोचेंगे उससे ज़्यादा डाउन जाएगा, रिकवरी फास्ट नहीं होगी, धीरे धीरे स्लो पॉइजन या आप दलदल जैसे होते हैं ना, धीरे धीरे नीचे ले जाते हैं वैसे। अब ये टाइम का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि एक तो अपने अंदर पेशेंस चाहिए। डेली मार्केट को बढ़ता देखेंगे 200 पॉइंट बढ़ रहा है, हम लोग सोचेंगे हमने इन्वेस्ट किया नहीं, हम लोग रह गए, फिर पता चला तीसरे दिन 400 पॉइंट नीचे चला गया निफ्टी। तो ये बहुत ज़्यादा पेशेंस यहाँ पर सबको रखना पड़ेगा। मार्केट में नेक्स्ट ईयर गुरु का रोल कम होगा, शनि का रोल ज़्यादा रहेगा, धीरे धीरे डाउन ट्रेंड आएगा और ये डाउन ट्रेंड के बाद जो पॉजिटिव ट्रेंड है उसके अंदर आपको वो शेयर खरीदने पड़ेंगे जो एक्चुअली जेन्युइन शेयर है। वो फिर इस, इस ये साल कैसे कि कोई भी शेयर बढ़ रहा है, फालतू शेयर भी कई बार बढ़ेंगे, लेकिन नेक्स्ट ईयर क्रैश होने के बाद वही शेयर बढ़ेंगे जो एक्चुअली फंडामेंटली स्ट्रांग है और जो लायक है बढ़ने के। तो नेक्स्ट ईयर के लिए जब प्रेडिक्शन हो मेरा और जब मैं कहूँ डाउन होगा ये टाइम पे इतना और उससे ज़्यादा डाउन हो, रिकवरी फास्ट ना हो, समझिएगा धीरे धीरे डाउन ट्रेंड शुरू हो रहा है। और एक मेरा प्रेडिक्शन था H D F C bank के ऊपर, इस साल भी H D F C bank के नतीजे उम्मीद से कम है, पूरा ग्रुप में प्रेशर है, आगे भी आप इसके ऊपर प्रेशर देखोगे और मुझे लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ें रहेगी डाउन ट्रेंड में, लेकिन H D F C bank का भी कुछ ना कुछ तो रोल रहेगा डाउन ट्रेंड जाने में। तो टैक्स बढ़ाएगी गवर्नमेंट, ये भी एक पॉसिबिलिटीज़ है। आ, कोई ना कोई स्कैंडल स्कैम सामने आए, ये भी पॉसिबिलिटीज़ है। कोई ना कोई बड़ा प्रॉब्लम, बड़ा इवेंट, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम, अमेरिका कुछ ना कुछ इंटरेस्ट रेट बढ़ा दे, जो बॉन्ड का जो रेट है अभी 1.30 चल रहा है वो 2% के ऊपर चला जाए, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाए, बहुत सारी चीज़ें पॉसिबिलिटीज़ है। लेकिन ये एग्जैक्टली कब होगी और कैसे होगी ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। इस वक्त तो हम देख रहे हैं कि भी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स है, नेक्स्ट वीक में भी अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे। जब जब डाउन ट्रेंड मिले बाय कर लेना है। और सबसे इम्पोर्टेंट, मेरे जो क्लाइंट है जिन्होंने मुझे पहले से ज्वाइन किया उनको मैं ऑलरेडी प्रॉमिस कर चुका हूँ जनवरी से जो कि 50% से ज़्यादा रिटर्न यहाँ आपको कमा के दूंगा। अभी भी जो ज्वाइन करे उनको बोल रहा हूँ कि यहाँ से मार्केट 20% बढ़ेगा, मैं आपको 30 से 35% मिनिमम यहाँ रिटर्न कमा के दूंगा, क्योंकि अपने शेयर ऐसे हैं, अपने यहाँ पर थीम ऐसी है जिससे रिटर्न आप अच्छा खासा कमा सकते हो। यहाँ मार्केट में अभी भी अपसाइड बहुत मौजूद है और उससे आप अच्छा खासा रिटर्न निकाल सकते हो। ऐसा नहीं है कि रिलायंस खरीद लिया, आईसीआईसीआई बैंक खरीद लिया तो रिटर्न मिल जाएगा, ये सब लिमिटेड स्पीड से बढ़ेंगे। लेकिन mid cap, small cap and even जो एक से वन टू हंड्रेड में भी जो आते हैं शेयर, जो हर एक ब्लू चिप नहीं बोल सकते लेकिन स्टिल स्टैंडर्ड कंपनीज है, ऐसी कंपनीज, ऐसे थीम जिससे बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। जैसे कि मैंने श्याम मेटालिक्स दिया है, बोरोसिल रिन्यूएबल एन ये दिया है, यहाँ पर। तो ये सभी शेयर्स अच्छा रिटर्न करेंगे। ये मेरे डेमो वाले शेयर्स है। इजी ट्रिप मैंने दिया था 234 में, आज 400 के ऊपर चल रहा है, डबल हो गया पिछले दो तीन महीनों के अंदर ही। तो ऐसे बहुत सारे शेयर्स हैं जो मैं अपने क्लाइंटों को देता हूँ, आप ज्वाइन करके फ़ायदा ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मुझे कांटेक्ट करने के लिए, मैसेज करने के लिए व्हाट्सएप पे नंबर है triple nine eight four nine seven eight double zero. ठीक है, बाकी आगे की डिटेल में डिस्कशन, क्रैश कब होगा या कब इन्वेस्ट करना है वो सब मैं आगे यूट्यूब पे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले बताऊंगा अपने फाइव स्टार ग्रुप मेंबर्स को। ठीक है, thank you, thank you very much. और हाँ, आप सभी को गुरु पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में जो इंस्पिरेशन है, जो आपको आगे लाने में, आपको सही रास्ता दिखाने में जिन लोगों ने भी हेल्प की है, उन सभी गुरुओं को आज नमन करें, उनको याद करने का आज दिन है, तो उन सभी को thank you बोलना ना भूले। ठीक है दोस्तों, thank you, thank you very much.